सच बताना, इस अनाउंसमेंट को देखते समय में कितने लोगों के आंखों से आंसू आ गए, कितने लोग जो है इमोशनल हो गए। यार एक्साइटमेंट के मारे पसीना पसीना हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा मैं क्या बोलूं। तो भाई ये वीडियो मेरे चैनल का और आज का दिन जो है एसआरकेएंस के लिए सबसे बड़ा दिन है, एक तरह से समझ लो भाई त्योहार है, क्योंकि YRF ने किया है अनाउंसमेंट पठान मूवी का। ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है, लुक्स को लेकर के, मूवी के नेम को लेकर के, रिलीज डेट को लेकर के, यार सभी कुछ जो है अटकलों पे चल रहा था अभी तक, बट फाइनली YRF की तरफ से आ गया है ऑफिशियल अनाउंसमेंट। सबसे पहले बात करना चाहूंगा अनाउंसमेंट के बारे में कि भाई इसमें जो दिखाया गया है और जो नरेट किया गया है वो चीज भाई हमारे दिल की धड़कनों को बहुत ज्यादा तेज बढ़ा गया है। मुझे यार Jhon abraham से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, ना ही deepika padukone से। Jhon abraham भी स्टोरी को नरेट कर रहे होते हैं कि भाई हर किसी का नाम जो है उसके जात के ऊपर पे डिपेंड करता है, उसके बाद से जो वो अपने आप को रिप्रेजेंट करता है, उसको उसका नाम तक नहीं दिया गया था, तो भाई उसने अपने देश को ही अपना धर्म मान लिया। और उसके बाद से भाई जिस तरह से shahrukh khan की एंट्री दिखाई जाती है और shahrukh khan की आवाज में जो कहा जाता है, अब उसने जो है अपने वतन को ही अपना धर्म बना लिया है और उसने जिम्मेदारी उठाई है रक्षा की, यानी एक नया एजेंट जो है भाई लॉन्च हो चुका है और उसका लुक जो है एकदम ब्लरी सा दिखाया है। और shahrukh khan का walk, that magnum opus walk, जो भाई एक आइकॉनिक वॉक है जो कि हर एसआरकेएन भाई कॉपी करना चाहता है अपने चाल के ऊपर में, उस एटीट्यूड को फॉलो करना चाहता है। लेकिन भाई जो ब्लर करके भी दिखाया ना भाई, वो हमारे लिए बहुत बड़ी चीज है। एंड SRK को चार साल के बाद भाई पर्दे में देखने को मिलेगा और ऑफिशियली रिलीज डेट भी भाई सामने ले आया गया है। And not even we have 365 days, यानी एक साल से भी कम समय बचा हुआ है। और अब एक के बाद एक जो है भाई टीजर बोलो, ग्लिम्स बोलो, पोस्टर बोलो, आते जाएंगे और हर एक न्यूज जो है एक बड़ी हाइप बनाएगी, क्योंकि अब तक जो है सिर्फ और सिर्फ रूमर्स पे चल रहा था भाई ये खबर कि पठान बन रहा है, पठान में Jhon abraham रहेंगे, deepika padukone है भाई, उसमें सलमान खान की भी एंट्री होगी। लेकिन ये सारी चीजें कहीं ना कहीं ऑफिशियली भाई अनाउंस हो चुका है and it's a big gift from the SRK to SRKians। और YRF ने जिस तरह से भाई अनाउंस किया है एकदम अचानक से, भाई जबरदस्त था। shahrukh khan का लुक के बारे में ज्यादा रिवील तो नहीं किया गया है, लेकिन इतना समझ में आ चुका है कि उनके जो है लंबे लंबे बाल होने वाले हैं, डॉन वाला थोड़ा अवतार शायद दिख रहा होगा, बट I hope कि बहुत डिफरेंट दिखाया जाएगा उनके कैरेक्टर को। भले से बाल लंबे हो लेकिन यार शक्ल नहीं दिखाई गई है। And it was like a heart throb और दिल जो है एकदम सीने से निकल के आने को बाहर तैयार बैठा है। आपका क्या कहना है? आपने अगर देखा तो आपका रिएक्शन क्या है? आप एसआरकेएन हो या नहीं यार जाकर के कमेंट सेक्शन पे बताओ। और आप कितनी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और मूवी के रिलीज होने का कितना बेसब्री से इंतजार कर रहे हो यार, कमेंट सेक्शन पे जाकर के जरूर बताना। By the way announcement was just awesome just because of SRK। बाद में देखी जाएगी यार कि जॉन क्या कर रहा है, दीपिका क्या कर रही है, लेकिन SRK is back now and I was literally crying.